वैसे guys, I hope you are doing well. I am Veer, welcome to study lover family. तो कैसे हो दोस्तों, मैं आशा करता हूँ शानदार तरीके से आप लोग अपनी लाइफ को एंजॉय कर रहे हो, अपनी सेहत, फैमिली और पढ़ाई का ध्यान काफ़ी अच्छे से रख रहे हो। ये एक News है जो आज के ही न्यूज़पेपर से है, the Hindu न्यूज़पेपर में पब्लिश हुई है। ये News यहाँ पर बात की जा रही है हरियाणा कैडर की एक आईएएस ऑफिसर के बारे में जिनका नाम था रानी नागा। क्यों बोला था, इसलिए बोला क्योंकि इनके द्वारा अपना रेजिग्नेशन दे दिया गया है। 2014 बैच की ये आईएएस ऑफिसर थी। इनके द्वारा बोला गया कि स्टार्टिंग में तो यहाँ पर जो इनके सीनियर अधिकारी हैं उनके द्वारा इनके ऊपर उत्पीड़न किया गया, जिसके खिलाफ इन्होंने अपना एक तरीके से गुस्सा भी जाहिर किया। इसके बारे में इनके द्वारा रिपोर्ट भी की गई। पर लेकिन आप लोगों को पता है जब सीनियर ऑफिसर ऐसा करता है तो कोई ज़्यादा सोल्यूशन वहां पर निकल कर आता नहीं है और डिपार्टमेंट की इज्जत की बात आ जाती है। और इसी के चलते अब यहाँ पर यह भी बात इनके द्वारा बोली गई कि इनकी जान को भी खतरा था, कुछ ऐसी चीज़ें भी देखने को मिली, तो जिसके चलते इनके द्वारा रेजिग्नेशन दे दिया गया। देखिए, जो पर्सन ये सोचकर आईएएस की जॉब आज के में ज्वाइन कर रहा है कि बहुत अच्छी जॉब जाने वाली है, बस एक बार एक तरीके से बस एक बार ज्वाइन कर ले फिर जिंदगी के मजे आने वाले हैं, तो देखिए वो सपने जो हैं वो थोड़ा साइड में रखिएगा, क्योंकि अभी आप लोग किताबों में चीज़ें पढ़ रहे हैं, आगे चलकर चीज़ें बहुत ज़्यादा प्रैक्टिकल होने वाली हैं। और जितनी ज़िंदगी आप लोग मजे की आज के डेट में जी रहे हैं, ये आप लोगों को मजे की ज़िंदगी नहीं, एक तरीके से रेस्पेक्ट की ज़िंदगी मिलेगी। यानी कि अगर आप लोग सोचे काम कुछ नहीं करना पड़ेगा, बस ज़िंदगी में एंजॉय करना है, तो ये जॉब आप लोगों के लिए नहीं है। जो इंसान अपना एक क्रिटिकल डिसीजन लेने में विश्वास रखता है, जो इंसान कुछ ऐसा करने में विश्वास रखता है कि हाँ कोई भी आ, कोई भी रास्ते में अड़चन क्यों ना आ जाए, पर उसे अपना जो एक तरीके से सोसाइटी के वेलफेयर के लिए जो भी डिसीजन है वो इंप्लीमेंट करना है। जैसे मॉर्निंग में भी हम लोगों ने डिस्कस किया था, member of parliament local area development scheme, ये सारी जो स्कीम होती हैं ये इंप्लीमेंट की जाती हैं जो डीएम होते हैं, जो डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर होते हैं उनके द्वारा। पर लेकिन मैक्सिमम जो चीज़ें रहती हैं वहाँ ऊपर से प्रेशर रहता है, तो उस प्रेशर को झेल कर आगे बढ़ना, उस प्रेशर को भी बैलेंस करना है और अपना काम भी करना है। तो इस तरीके से आप लोगों को अपने आप को बनाना है। तो अगर सोच रहे हो कि काफ़ी मजे करने हैं, आईएएस बनकर ये होगा वो होगा, तो वो सारी चीज़ें अपनी जगह है। पर लेकिन सबसे बड़ी बात है कि हाँ आप लोगों को इन सब चीज़ों से भी एक तरीके से आप लोग बोल सकते हैं कि इन सब चीज़ों से भी लड़ना पड़ेगा, वरना किसी दिन अगर ऐसा News आप लोग पढ़ते हैं तो फिर डिमोटिवेट हो जाते हैं यार इसके लिए पढ़ाई की इतने दिनों तक और उसके बाद में रेजिग्नेशन यहाँ पर दे दिया, तो कैसी लाइफ होती है। तो कहीं ना कहीं खासकर और ज़्यादा चैलेंजिंग हो जाती है जब कोई लड़की पर्टिकुलर जॉब में जाती है, क्योंकि आप लोग समझते हैं कि जिस तरीके से आज के डेट में भी हमारी कंट्री में चाहे किसी भी पोस्ट पर क्यों ना हो, पर लेकिन कंफर्टेबल फील नहीं करती हैं लड़कियां। हाँ, खासकर ऐसी पोस्ट पर भी कंफर्टेबल फील नहीं कर रही हैं, और तो कहां पर क्या बोला जाएगा। तो बड़ी सोचने वाली बात है। तो देखते हैं क्या कंडीशन है आज की डेट में, चीज़ें कब तक सुधर पाती हैं, ये सारी चीज़ें आप लोगों के सामने है जो भी है। आगे चलता हूँ, ये क्विज है आप लोगों के सामने, इसको अच्छे से अटेम्प्ट कीजिएगा। इसके बाद में मैं आप लोगों को आंसर बताऊंगा, मैच कर कर नीचे कमेंट बॉक्स में अपना, अपना स्कोर जरूर लिखेगा। सबसे पहले बात की जा रही है चाइनीज नेशनल स्पेस एडमिनिस्ट्रेशन के द्वारा। जैसे हमारी कंट्री में नासा है, ऐसे चाइना में यहाँ पर ये चाइनीज नेशनल स्पेस एडमिनिस्ट्रेशन है।
इसके द्वारा अभी यहाँ पर मार्स के लिए यानी कि जो मंगल ग्रह है उसको एक्सप्लोर करने के लिए अपने एक मिशन का नाम यहाँ पर अभी दिया गया है। हालांकि पहले भी ये ऐसे कई सारे मिशन छोड़ चुके हैं पर लेकिन अब तक यहाँ पर सक्सेस नहीं हुए। हमारी कंट्री यहाँ पर अब उसमें आ चुकी है उस पर्टिकुलर कैटेगरी में जो कि यहाँ पर सक्सेस हो चुकी है। तो एशिया में एक लौता सितारा है इंडिया जो कि यहाँ पर अब तक इसको अचीव कर चुका है। तो वर्ल्ड यहाँ पर बात की जा रही है वर्ल्ड मार्स मिशन जो कि अब तक अचीव किया गया है इंडिया और यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका, और इसके बीच में दो कंट्री और हैं, एक ऑर्गेनाइजेशन है एक कंट्री है, उनका नाम आप लोग को बताना है। National board for wild life ये किस मिनिस्ट्री के अंडर में आता है ये बताना है। साले की जो पर्टिकुलर फॉरेस्ट लैंड है ये किस राज्य के अंदर पड़ती है। नासा के जो इंजीनियर हैं उनके द्वारा डेवलप किया गया विटल, ये एक वेंटिलेटर है, हाई प्रेशर वेंटिलेटर जो कि कोविड नाइन्टीन के पेशेंट्स की हेल्प करेगा, खासकर आज के डेट में जितने ज्यादा रिक्वायरमेंट वेंटिलेटर की है और जितने ज्यादा केस आ रहे हैं उसके चलते। तो इसकी फुल फॉर्म आप लोगों को बतानी है, यहाँ पर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप लोगों से बन जाएगा। नेक्स्ट यहाँ पर बात की जा रही है एक पर्टिकुलर टर्म के बारे में, वो टर्म आप लोगों को बतानी है जिसमें यहाँ पर पब्लिक सर्विस कॉर्पोरेशन की बात की जाती है और एक तरीके से जैसे सर्विस है, जैसे कि टेलीफोन सर्विस हो गया, इलेक्ट्रिक सर्विस हो गया, नेचुरल गैस हो गया, पोस्टल सर्विस हो गया, वाटर सर्विस हो गया, उसको भी यहाँ पर यही बोला जाता है। जो बैंकिंग सिस्टम है उसको भी इस पर्टिकुलर कैटेगरी में डाला गया है। तो इस टर्म को क्या बोलते हैं ये आप लोगों को बताना है जो रिसेंटली अभी न्यूज में है। नेक्स्ट बात की जा रही है बैंकिंग सर्विस के बारे में, तो बैंकिंग सर्विस जो है उसको किसके ऑर्डर से अब यहाँ पर इंप्लीमेंट किया जाएगा और कौन सी मिनिस्ट्री के अंडर में यहाँ पर ये आ गया है इस सर्विस की कैटेगरी में आने के बाद में, ये आप लोगों को बताना है। डिटेल में डिस्कस किया था कल ही। एक ऑर्गेनाइजेशन का नाम आप लोगों को बताना है जिसके द्वारा यहाँ पर टेन हाइड्रोजन फ्यूल सेल जो बस है उनको स्टार्ट किया जा रहा है, तो किसके द्वारा यहाँ पर यह बीड़ा उठाया गया है। फर्स्ट एंटी शिप मिसाइल जो ऑल ओवर वर्ल्ड में किस कंट्री में यहाँ पर और किस, किस पर्टिकुलर जो पर्सन के रूल के ड्यूरेशन में यहाँ पर डेवलप की गई थी, ये भी न्यूज में था, इसके बारे में हम लोगों ने डिस्कस किया था। देखिए बिना ऑप्शन के अगर एक बार को आंसर देना सीख लेना तो एग्जाम में बहुत ज्यादा कंफर्टेबल फील करोगे, क्योंकि चार ऑप्शन होंगे वहां पर, उनमें से एक चूज करना है आप लोगों को। इसी के साथ में ये, ये जो क्वेश्चन है या तो डायरेक्ट क्वेश्चन की फॉर्म में आप लोगों से पूछे जा सकते हैं या किसी क्वेश्चन में ये स्टेटमेंट भी आप लोगों को देखने को मिल सकती है, तो अच्छे से इनको अटेम्प्ट किया कीजिए। आंसर बताता हूं, एक एक कर कर देखिएगा क्या आप लोगों का स्कोर रहा और कैसा आंसर रहा आप लोगों का। सबसे पहले बात करते हैं चाइना का जो प्रोजेक्ट है जो कि यहाँ पर ये मंगल ग्रह के लिए छोड़ने वाले हैं, मार्स के लिए जो छोड़ने वाले हैं यहाँ पर, ठीक है, रेड ग्रह जिसको आप लोग बोलते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर इसके बारे में बात की जा रही है। तो ये क्या है यहाँ पर, इसका नाम है यहाँ पर Tianwen, Tianwen first, Tianwen second, Tianwen third, ऐसे यहाँ पर सीरीज आगे चलने वाली है, ठीक है। तो मार्स के बारे में बात की जा रही है। इसी के साथ में वर्ल्ड मार्स जो मिशन है वो अब तक चार कंट्री अब तक अचीव कर पाए हैं। पहला यहाँ पर एक इंडिया है, रसिया, यूरोपियन जो यूनियन है और इसी के साथ में यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका। सबसे पहले जो अचीवमेंट यहाँ पर जो सबके सबसे पहले जिसके द्वारा किया गया वो है Russia. National national board for wild life के बारे में बात करें तो ये ministry of environment forest and climate change के अंडर में आती है। ये साल की जो पर्टिकुलर जो रीजन है अभी रिसेंटली न्यूज में था, तो ये आसाम के अंदर आप लोगों को देखने को मिलते हैं।
नासा के द्वारा जो यहाँ पर डेवलप किया गया वेंटिलेटर जिसका नाम रखा गया विटल, इसका बेसिकली फुल फॉर्म है ventilator intervention technology accessible locally, ठीक है। तो इसके बारे में आप लोग याद रखते हैं। विटल डायरेक्ट पूछ लेंगे क्या है, एक सैटेलाइट का नाम है, मिसाइल का नाम है, किसी गन का नाम है, वेंटिलेटर का नाम है। तो कोविड नाइन्टीन के चलते ये सारे क्वेश्चन आप लोगों से एग्जाम में पूछे जा सकते हैं और ये सारे जो क्वेश्चन होंगे आप लोगों से जनरल साइंस की कैटेगरी में आएंगे, तो इसलिए थोड़ा सा ध्यान से सुनिएगा। बोलते हैं बेसिकली पीयूएस यानी कि पब्लिक यूटिलिटी सर्विस। जैसे कि आप लोगों से मैंने बोला टेलीफोन हो गया, इलेक्ट्रिसिटी, नेचुरल गैस, पोस्टल या वाटर, ये पब्लिक यूटिलिटी सर्विस की कैटेगरी में आते हैं। हमारी कंट्री में जो बैंकिंग सिस्टम है उसको भी पब्लिक यूटिलिटी सर्विस की कैटेगरी में रखा गया अक्टूबर के महीने तक, ताकि जनता के लिए वेलफेयर के लिए काम किया जा सके इसके थ्रू। और ये यहां पर लीड किया जाएगा इंडस्ट्रियल डिस्प्यूट एक्ट के थ्रू और लेबर मिनिस्ट्री के अंडर यहां पर काम करने वाला है। नॉर्मली ये फाइनेंस मिनिस्ट्री के साथ मिलकर काम करता है जो बैंकिंग सिस्टम है आरबीआई के अंडर में, पर लेकिन अभी यहां पर ये किसके साथ में काम करेगा, अभी यहां पर जो काम चलेगा ये बैंकिंग सिस्टम का, ये चलेगा लेबर मिनिस्ट्री के अंडर में। नेशनल थर्मल पावर कॉर्पोरेशन जिसको शॉर्ट फॉर्म में आप लोग एनटीपीसी बोलते हैं, तो इसके बारे में बात की जा रही है। तो इसके द्वारा डेवलप की गई है हाइड्रोजन फ्यूल सेल जो बेस्ड बस है, ठीक है। नेक्स्ट यहां पर फर्स्ट एंटीशिप जो मिसाइल थी डेवलप की गई थी जर्मनी में, और किसके द्वारा, ये हिटलर साहब थे उस टाइम पर जिसको डेवलप किया गया था। तो ये है इंपॉर्टेंट फैक्ट। आई होप कि आप लोगों ने अच्छे से एंजॉय किया होगा। आंसर स्कोर कैसा रहा जरूर बताया कीजिए, शर्माना नहीं है। अगर जीरो भी आता है तो भी आप लोग लिखिए, जीरो आता है तो इसका मतलब ये कि सारे का सारा कुछ आप लोगों ने नया सीखा है, तो इसका मतलब कुछ भी आप लोगों को डिमोटिवेट होने की जरूरत नहीं है। बहुत कुछ आप लोग इसी तरीके से सीखते सीखते आगे बढ़ना है। यहाँ पर शर्माना नहीं है, यहाँ पर शर्माओगे तो फिर आगे कैसे काम चलेगा, तो इसलिए इंजॉय किया करो जो भी कुछ पढ़ाया जाता है। अभी जो आगे पढ़ाऊंगा उसको ध्यान से सुनिएगा, क्योंकि उसी के बेस पर आगे आप लोगों का क्विज होने वाला है। आइए आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले जो यहाँ पर बात की जा रही है, एक स्टडी के बारे में बात की जा रही है जो है कि मेकोंग रिवर कमीशन के बारे में बात करते हैं। मेकोंग रिवर कमीशन, जो मेकोंग रिवर है उसके बारे में बात करी जा रही है यहाँ पर। तो यहाँ पर जो चाइना है, आप लोगों ने देखा होगा, अगर हम लोग बात करते हैं ब्रह्मपुत्र रिवर के बारे में, हमारी कंट्री में इसको ब्रह्मपुत्र बोला जाता है, चाइना में इसको यारलंग जेंगपो या फिर सांगपो के नाम से जानते हैं। इसके ऊपर कई सारे डैम यहाँ पर चाइना के द्वारा बनाए गए हैं जो कि तिब्बत वाले रीजन से होकर गुजरती है, और फिर ये यहाँ पर जो वेस्ट, वेस्ट बंगाल में जाकर गिरती, बेसिकली सॉरी ये जो बांग्लादेश में जाकर गिरती है, ये यहां पर आसाम से होते हुए, तो इसके ऊपर कई सारे डैम बना रखे हैं। तो यहां पर इसी तरीके से जो भी चाइना से रिवर होकर गुजरती है, कई सारे डैम चाइना उसके ऊपर बनाते हैं। अभी सेम रिवर यहां पर मेकोंग है जिसके ऊपर यहां पर डैम बनाए जा रहे हैं। तो फ्रेश जो क्वेश्चन ये उठकर आता है कि जो डैम है वो क्या यहाँ जो फ्लो है इसका, जो चाइना के अंदर ओरिजिनेट होकर ये रिवर, जैसे कि ब्रह्मपुत्र भी ओरिजिनेट चाइना से होती है फिर आगे बहती है, तो इसका डाउन स्ट्रीम कैसी चल रही है, यानी कि जो पानी आ रहा है वो ढंग से आ रहा है, चाइना ने सारा पानी रोक लिया है, तो उसको स्टडी करने की यहां पर बात की जा रही है। इसी के साथ में कोई कंफ्यूजन आप लोगों के माइंड में ना हो, इसलिए थोड़ा सा डिटेल में आप लोगों को बता देता हूं। मेकोंग गंगा कॉर्पोरेशन, वो मेकोंग रिवर की जो बात की जा रही है, ये मेकोंग रिवर आप लोगों को अलग देख, जो मेकोंग रिवर है उसी के साथ में मिलकर यहाँ पर हमारी जो गंगा रिवर है दोनों को बताकर यहाँ पर मेकोंग गंगा कॉर्पोरेशन है जिसका इंडिया भी पार्ट है। तो ये क्वेश्चन आप लोगों से बन सकता है, थोड़ा ध्यान से सुनिएगा। मेकोंग गंगा कॉर्पोरेशन जो है ये स्टेब्लिश किया गया था 2000 में, 2000 में स्टेब्लिश किया गया था। कहां पर ये स्टेब्लिश किया गया था? लाओस के अंदर में, ठीक है। फर्स्ट जब इसकी मिनिस्ट्रियल मीटिंग आप लोगों को देखने को मिली। आज की डेट में सिक्स मेंबर है, एक तो इंडिया है, नॉर्मल सी बात है, दूसरा यहाँ पर आप लोगों को थाईलैंड, म्यांमार, कंबोडिया, लाओस और वियतनाम। जैसे यहाँ पर हमारी कंट्री हो गया, इसके बाद में यहाँ पर म्यांमार हो गया, यहाँ पर लाओस हो गया, थाईलैंड हो गया, ये हो गया कंबोडिया, ये हो गया म्यांमार। तो ये सारी कंट्री यहाँ पर मिलकर काम करती है। चार जो बेसिक एरिया है जिनमें कोऑपरेशन करती है, टूरिज्म, कल्चर, एजुकेशनल और ट्रांसपोर्टेशन। क्योंकि जो ट्रांसपोर्टेशन मीडियम होता है, अगर रिवर के थ्रू आप लोग कोई भी चीज ट्रांसपोर्ट करते हैं तो सबसे आसान तरीका उसको माना जाता है। ओरिजिनेट जो बेसिकली यहां पर ये हुआ, नाम जो इसका लिया गया ये गंगा, गंगा रिवर से, और मेकोंग जो मेकोंग रिवर है, मेकोंग रिवर के बारे में हम लोगों ने अभी बात की, तो मेकोंग रिवर के बारे में आप लोगों को थोड़ा पता होना चाहिए। China, Myanmar, Laos, Thailand, Cambodia, Vietnam, तो ये कंट्री है जहां से मेकोंग रिवर होकर गुजरती है, ठीक है। तो इसके बारे में याद रखिएगा, इसके नाम पर इसका नाम रखा गया है। तो मेकोंग रिवर न्यूज में थी, तो इसलिए मैंने आप लोगों को मेकोंग गंगा कॉर्पोरेशन के बारे में भी डिटेल में बता दिया, ताकि आप लोग इसको भी याद रख सकें। क्वेश्चन एग्जाम में बन बन जाते हैं कई बार, तो कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। आगे बढ़ते हैं। ये भी एक इंपॉर्टेंट न्यूज ऑप्शन है, आप लोग बोल सकते हैं हमारी कंट्री के पॉइंट ऑफ व्यू से। आप लोगों को पता है हमारी कंट्री में जब मानसून आती है तो बहुत बड़ा रोल प्ले करती है ये। जैसे आप लोग अगर इसको ऐसे देखेंगे, ये हो गया यहाँ पर नॉर्थ, ये हो गया साउथ, ये हो गया ईस्ट, सॉरी ये हो गया ईस्ट और ये हो गया वेस्ट, ठीक है। जब हमारी कंट्री में मानसून आता है तो आप लोग बोलते हैं कि साउथ वेस्ट मानसून आ गया। तो साउथ वेस्ट मानसून यानी कि यहाँ से हमारी कंट्री में मानसून जो एंट्री करता है। तो मैं कई बार यहाँ पर उसकी जो प्रिडिक्शन होती है वो ढंग से नहीं लगा पाते हैं। कई बार बोलते हैं कि हाँ ऐसा होने वाला है, पर लेकिन होता कुछ और है। तो उसी को ध्यान में रखते हुए यहाँ पर हमारी कंट्री में जो Indian Institute of Science Bengaluru के अंदर है, यानी कि आईएससी बेंगलुरु, और इसी के साथ में यूके जो बेस्ड यूनिवर्सिटी है जिसका नाम है यहाँ पर ईस्ट एंग्लिया, इन दोनों के द्वारा मिलकर एक ब्लूप्रिंट तैयार किया गया है जिसके चलते यहाँ पर मानसून को प्रिडिक्ट किया जाएगा। मानसून हो चाहे फिर इस पर्टिकुलर एरिया में साइक्लोन हो या फिर कोई भी वेदर का जो फिनोमिनन रिलेटेड हो, उनके बारे में एक्यूरेट इंफॉर्मेशन एक्यूरेट इंफॉर्मेशन बता पाएंगे। तो ये जो स्टडी की जा रही है, क्वेश्चन ये बन जाता है किसके द्वारा मिलकर की जा रही है, तो इंडिया और यूके के द्वारा मिलकर की जा रही है। हमारी कंट्री का आईआई जो Indian Institute of Science Bangalore है, और इसी के साथ में यूके की यूनिवर्सिटी है यहाँ ईस्ट एंग्लिया, ठीक है। नेक्स्ट यहां पर Bay of Bengal boundary layer experiment के बारे में बात की जा रही है। तो बे ऑफ बंगाल अगर आप लोग देखेंगे यहां पर तो कहां पर ये रीजन है, तो आप लोगों को कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। ये हो गया बे ऑफ बंगाल यानी कि ईस्टर्न वाला रीजन जो हमारी कंट्री की साइड का है, ठीक है। तो इसके बारे में आप लोग देखें यहां पर मैप में, तो बे ऑफ बंगाल वाला जो रीजन है इसके बारे में बात की जा रही है। तो यहां पर इससे related Bay of Bengal boundary layer experiment जो है, इसमें भी जो Union Ministry of Earth and Science और इसी के साथ में Natural Environment Research Council UK, यानी कि यहां पर भी दोनों मिलकर काम करते हैं यूके और इंडिया। पर लेकिन वहां पर डिपार्टमेंट जो इंस्टीट्यूशन काम कर रहे हैं, यहां पर मिनिस्ट्री काम कर रही है हमारी कंट्री की, अर्थ एंड साइंस और natural environment research council UK की। तो ये इस पर्टिकुलर एरिया में काफी लंबे समय से काम कर रहे हैं। जो टीम है यहाँ पर ये RV Sindhu, RV Sindhu Sadhana in south Bay of Bengal में है, तो वहां पर ये स्टडी कर रहे हैं बेसिकली किस तरीके चीजों को टैकल किया जा सकता है। और ये जो ब्लूप्रिंट है फ्यूचर के लिए काफी इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि फोरकास्ट किया जाएगा एक्यूरेटली। और इसका फायदा क्या होता है, मान लीजिए मछुआरे हैं वो गए हुए हैं ओशन के अंदर में, उनकी जान बचाई जा सकती है। इसी के साथ में किसान जो है वो अपने खेतों में क्या उगा रहे हैं या फिर वहां पर बाढ़ आती है, कोई ऐसी कंडीशन बनती है, तो उनको भी थोड़ा बचाया जा सकता है ताकि आसपास वाले लोकल रीजन में अपने आप को बचाया जा सके। तो जान और मान दोनों की हानि होने से बचाया जाता है, यानी कि इंसानों की भी और जो भी यहां पर जो, जो सिस्टम है उसको भी यहां पर दुरुस्त करने की कोशिश की जाती है, ठीक है। तो इसके बारे में एक छोटी सी न्यूज है जो याद रखिएगा। नेक्स्ट जो इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन यहां पर एक फुटबॉलर के बारे में बात की जा रही है जिनका नाम था चुन्नी गोस्वामी। ये इनका नाम आप लोगों ने वैसे भी सुना होगा, वैसे काफी इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी थे, ये काफी लेजेंडरी फुटबॉलर आप लोग इनको बोल सकते हो। कोलकाता से बिलोंग करते थे, 82 ईयर की एज में अभी इनकी डेथ हुई। चुन्नी गोस्वामी जो है यहाँ पर ये कैप्टन भी रह चुके हैं जब गोल्ड मेडल जीता गया हमारी कंट्री की फुटबॉल टीम के द्वारा जकार्ता यानी कि इंडोनेशिया के अंदर में, ठीक है। तो यहाँ पर इस टाइम पर जब एशियाड के गेम हो रहे थे 1962 में, तो उस टाइम पर यहाँ पर ये कप्तान थे। इसी के चलते यहाँ पर बंगाल रणजी जो टीम है यहाँ पर उसके भी कप्तान रह चुके हैं। अर्जुन अवार्ड, पद्मश्री और इसी के साथ में कई सारे और भी अवार्ड मिले हैं। जैसे यहां पर मोहन बगान रतन अवार्ड इनको 2005 में मिला, वेस्ट बंगाल गवर्नमेंट के द्वारा इनको कंफर्म किया गया बंगा भूषण, ठीक है। तो ये अवार्ड यहां पर मिले इनको। आप लोग याद रखिएगा, कंफ्यूजन नहीं होना है। अगर हमारी कंट्री में सबसे बेस्ट अवार्ड के बारे में बात करते हैं, सिविलियन पॉइंट ऑफ व्यू से जो अवार्ड दिए जाते हैं, तो उनके बारे में आप लोग याद रखिएगा, सबसे ऊपर आता है भारत रत्न, दूसरे नंबर पर आता है, देखिए यहाँ चार अवार्ड हैं, चारों में कंफ्यूजन कई बार आप लोगों को हो जाता है, ठीक है। दूसरे नंबर पर आता है पद्म विभूषण, तीसरे नंबर पर आता है पद्म भूषण, चौथे नंबर पर आता है पद्मश्री, ठीक है। तो ये यहाँ पर जो अवार्ड है हमारी कंट्री में, सबसे नीचे पद्मश्री, फिर पद्म भूषण, फिर पद्म विभूषण और फिर होता है भारत रत्न। तो ये चार अवार्ड है हमारी कंट्री में जो कि कई बार कंफ्यूजन क्रिएट करते हैं, तो कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए, ठीक है। आगे बढ़ता हूं। नेक्स्ट यहाँ पर डीआरडीओ यानी कि defence research and development organisation जो कि डिफेंस मिनिस्ट्री के अंडर में आती है हमारी कंट्री में, इसके द्वारा डेवलप किया गया है अल्ट्रा वायलेट डिसइंफेक्शन, यानी कि जो इन्फेक्शन हो जाता है उसको डिसइंफेक्शन करने के लिए यहाँ पर ये यहाँ पर डेवलप किया गया है, जो कि यहाँ पर केमिकल फ्री होगा और एक तरीके से रैपिड डिसइंफेक्शन यहाँ पर कर सकता है। तो ये काफी इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन पूछ लिया जाएगा। इसका नाम रखा गया है यूवी ब्लास्टर। तो यूवी ब्लास्टर किसके द्वारा डेवलप किया गया है? तो defence research and development organisation के द्वारा। क्या इसमें कोई केमिकल यूज हो रहा है? नहीं, इसमें केमिकल यूज नहीं हो रहा है, इसमें अल्ट्रा वायलेट जो बेसिकली रेज हैं उनको यूज किया जा रहा है डिसइंफेक्शन करने के लिए। तो ये काफी इंपॉर्टेंट है, यहाँ पर क्वेश्चन बन जाता है कई बार। तो ये एक तरीके से हाईली, एक तरीके से जो एक तरीके से जो यहाँ पर हाईली हेल्पफुल होगा अगर इन्फेक्शन हो गया है किसी को डिसइंफेक्शन करने के लिए, खासकर जैसे कि जहां पर आप लोग स्प्रे नहीं कर सकते, जैसे कंप्यूटर हो गया, इलेक्ट्रॉनिक इक्विपमेंट हो गए, गैजेट हो गए, अगर वहां पर आप लोगों को लगता है कि कोई वायरस का इन्फेक्शन हो गया है तो वहां पर आप लोग स्प्रे तो कर नहीं पाएंगे, कोई अल्ट्रा वायलेट रेज के थ्रू से वहां पर डिसइंफेक्शन कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप लोग बोल सकते हैं कि ऐसी जगह पर जैसे कि कहीं बुक लाइब्रेरी भी हो गई, वहां पर भी आप लोग कुछ ऐसा काम नहीं कर पाएंगे, या फिर कोई मशीन हो गई, इक्विपमेंट हो गया, कोई अच्छे खासे एक्सपेरिमेंट लैब हो गए, वहां पर अगर लगता है तो इसका यूज वहां पर किया जा सकता है। तो इसलिए काफी इंपॉर्टेंट बन जाते हैं यहाँ पर कहीं ना कहीं, इसके बारे में आप लोग थोड़ा सा आइडिया जरूर रखिएगा। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट यहाँ पर आप लोगों का रिवीजन करा दूं, मैंने सोचा कि यहाँ पर कभी आप लोगों को कोई कंफ्यूजन हो जाए। यहाँ पर ये है defence institute of advance technology, ठीक है, यहाँ पर पुणे में, जिसके साथ में मिलकर डीआरडीओ के द्वारा यहाँ पर सपोर्ट किया गया, इनके द्वारा डेवलप किया गया था अतुल्या, ठीक है। तो अतुल्या जो यहाँ पर डेवलप किया गया था एक कॉस्ट इफेक्टिव सॉल्यूशन, जो कि जो कि यहाँ पर एक तरीके से जो कोरोना वायरस से रिलेटेड जो केस है उनके बीच में कहीं ना कहीं एक तरीके से जो ऑफिस के अंदर या फिर होम के अंदर जो यहाँ पर जो चीजें हैं बेसिकली कहीं ना कहीं इसको इंस्टॉल किया जा सकता है। और एक तरीके से यहाँ पर जो अतुल्य है ये ऑपरेट किया जाता है या तो पोर्टेबल या फिर फिक्स तरीके से, ये भी यहाँ पर एक तरीके से वायरस के साथ में लड़ने के लिए यहाँ पर हेल्प करता है। यानी कि अलग अलग जो इस तरीके से जो ऑर्गेनाइजेशन है वो अलग अलग इस तरीके के प्रोडक्ट बना रही है, तो कोई भी कंफ्यूजन माइंड में नहीं रखना है। बस यहाँ पर एक रियायत बरतनी है कि इसको मेटल के जो सरफेस है उसके ऊपर इसको नहीं रखना है, उसके लिए सुटेबल नहीं है यहाँ पर। तो इसके बारे में जो रेंज है फिफ्टी टू सिक्सटी जो टेम्परेचर की, डिफरेंशियल हीटिंग डिफरेंशियल हीटिंग जो उस पर भी ये काम कर सकते हैं यहाँ पर, ठीक है। तो अतुल्या किसके द्वारा डेवलप किया गया कोरोना वायरस से लड़ने के लिए, डीआरडीओ से मिलकर जो इंस्टीट्यूशन यहाँ पर defence institute of advance technology, ठीक है। तो इसी से मिलती हुई थोड़ी सी न्यूज थी, मुझे लगा कभी कंफ्यूजन हो जाए तो इसके साथ में इसका नाम भी आप लोगों को पता होना चाहिए। आगे चलते हैं। नेक्स्ट यहाँ पर जो न्यूज है एक पर्टिकुलर पर्सनैलिटी बेस यहाँ पर न्यूज है, ये बात की जा रही है प्रोफेसर बीबी लाल के बारे में, ठीक है। तो ये बीबी लाल जो है इनका जो जन्म हुआ था ये इनका मई के महीने में 1921 में इनका जन्म हुआ था, यानी कि अगले साल मई के महीने में 1921 में ये 100 साल के पूरे हो जाएंगे, यानी कि 100वां साल इनको यहाँ पर स्टार्ट हो गया है। तो अभी यहाँ पर ये जीवित हैं, अच्छी बात यहाँ पर ये है, हेल्दी हैं अभी। इनके बारे में यहाँ पर बात की जा रही है, इनके जो जो यहाँ पर अभी जो सोवा साल स्टार्ट हुआ है तो उसके ईयर के चलते यहाँ पर जिनको यहाँ पर एक तरीके से आर्कियोलॉजिस्ट जो ग्रेटेस्ट आर्कियोलॉजिस्ट की कैटेगरी में इनको रखा गया है, तो प्रोफेसर बीबी लाल को यहाँ पर यूनियन कल्चर मिनिस्ट्री के द्वारा रिलीज की गई है ई बुक इनसे रिलेटेड, जिसका नाम रखा गया प्रोफेसर बीबी लाल इंडिया रीडिस्कवरी, यानी कि काफी कुछ इनके द्वारा डिस्कवर किया गया। तो इसके चलते यहाँ पर काफी बड़े आर्कियोलॉजिस्ट हैं हमारी कंट्री के, इनके द्वारा यहाँ पर director general of archaeological survey of India में यहाँ पर इनके द्वारा जो जॉब की गई ये 1968 से 72 तक यहाँ पर ये डायरेक्टर जनरल रहे। इसी के साथ में Indian Institute of Advance Studies Shimla के अंदर भी यहाँ पर ये डायरेक्टर रहे। तो काफी अच्छे से यहाँ पर इनके द्वारा काम किया गया। अलग अलग कमेटी जो यूनेस्को के द्वारा बनाई गई है उसका भी ये पार्ट रहे हैं। बाकी इनको पद्म भूषण से नवाजा गया 2000 में। 1975 से 76 तक यहाँ पर आर्कियोलॉजिकल ये आर्कियोलॉजी ऑफ रामायण साइट, जो रामायण से रिलेटेड जो साइट थी उन प्रोजेक्ट्स के ऊपर भी इनके द्वारा काम किए गए। अलग अलग फाइव साइट यहाँ पर मेंशन की गई है रामायण के अंदर जिनके ऊपर इनके द्वारा काम किया गया। अयोध्या, इसी के साथ में भरद्वाज आश्रम, नेक्स्ट यहाँ पर नंदीग्राम, चित्रकूट और यहाँ पर ये श्रृंगेव श्रृंगेवपुरा, ठीक है। तो यहाँ पर ये इस तरीके के आप लोगों से जो यहाँ पर पर्टिकुलर पर्सनैलिटी से बेस्ड तो क्वेश्चन डायरेक्ट यहाँ पर मुश्किल है, पर लेकिन बैकग्राउंड में जाकर ऐसी चीजें आप लोगों से पूछी जा सकती है।
नेक्स्ट यहाँ पर ये भी एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आप लोग बोल सकते हैं। यहाँ पर national gallery of modern art इनके द्वारा यहाँ पर जो जामिनी रॉय, आप लोगों से क्वेश्चन बने अगर हिस्ट्री के अंदर जामिनी रॉय कौन थे, तो यहाँ पर ये एक पेंटर थे, ठीक है, तो इनका नाम आप लोग याद रखिएगा। इनकी 133वीं बर्थ एनिवर्सरी जो थी उसके चलते यहाँ पर अभी यहाँ पर बात की जा रही है। तो यहाँ पर जामिनी रॉय का जो ड्यूरेशन रहा अट्ठारह से लेकर उन्नीस सौ बहत्तर तक इनका ड्यूरेशन रहा। ये जो हमारी कंट्री में काफी बड़े पेंटर जिनका नाम आप लोगों ने सुना भी होगा, अभिनंदनाथ टैगोर, इनके शिष्य भी यहाँ पर ये रहे हैं। इनको पद्म भूषण से भी इनको नवाजा गया 1955 में। इनके द्वारा काफी लार्ज स्केल पर काम किया गया। इसी के साथ में ललित कला अकेदमी के द्वारा हाईएस्ट ऑनर भी इनको दिया गया, ललित कला अकेदमी अवार्ड से कंफर्म किया गया। National art academy of art government of India के द्वारा 19 गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा यहाँ पर ये इनको ये बेसिकली कंफर्म किया गया। 1976 यानी कि जब हमारी कंट्री में इमरजेंसी थी, आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया और मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर के द्वारा इंडिया इस इनके द्वारा इनको डिक्लेयर किया गया 9 मास्टर्स, यानी कि किसी पर्टिकुलर फील्ड में जो नहीं है मास्टर एक तरीके से होते हैं अपने पर्टिकुलर फील्ड के, तो उनकी कैटेगरी में इनको रखा गया, यानी कि यहाँ पर 9 मास्टर की कैटेगरी में इनको रखा गया और यहाँ पर बोला गया इनको टू बी आर्ट ट्रेजर, यानी कि एक तरीके से इनको धन की तरीके से माना गया और एक तरीके से सुंदरता का भी एक तरीके से प्रतीक इनको माना गया, ठीक है। तो आर्टिस्टिक और एथिस्टिक तो वैल्यूज के तरीके से यहां पर देखा जाता है। तो ये काम कौन करता है इस पर्टिकुलर कैटेगरी में रखने का, तो मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर जो आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया है वो यहां पर करता है। तो जामिनी रॉय को इस कैटेगरी में भी यहां पर रखा गया है। तो ये भी एक पर्टिकुलर पर्सनैलिटी से रिलेटेड कुछ बातें आप लोगों से पूछी जाए तो आप लोगों के माइंड में कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट यहाँ पर ये भी कुछ हिस्टोरिकल चीजें हैं जो कि आप लोगों से क्वेश्चन बन सकता है कल्चर के पॉइंट ऑफ व्यू से। मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर की साइड देखिए, जो भी कल्चर से रिलेटेड न्यूज होती है ना, वो कल्चर का जो हिस्ट्री का पार्ट होता है इसमें आप लोगों के लिए क्वेश्चन बन जाता है। तो इसलिए थोड़ा सा सीरियस करके आप लोग ऐसी न्यूज को देखा करो और थोड़ा सा रिविजन भी उनका करते रहा करो। तो मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर की साइड से जो department of museum and culture है उनके द्वारा लॉन्च की गई है ए रे ऑफ जीनियस, ठीक है। तो आप लोग जानते हैं सत्यजीत रे का नाम, तो उन्हीं के नाम पर इसका नाम रखा गया है ए रे ऑफ जीनियस। जो इनका नाम इस तरीके से क्यों रखा गया है, क्या यहाँ पर ये शॉर्ट फिल्म क्यों यहाँ पर शूट की जा रही है, क्यों लॉन्च की जा रही है, क्योंकि सत्यजीत रे साहब की अगर टाइम ड्यूरेशन आप लोग देखोगे 1921 से लेके यहाँ पर देख सकते हैं आप लोग जो 1992, यानी कि एक तरीके से 100 साल यहां पर कंप्लीट हो रहे हैं। तो उसी के चलते यहां पर इनका भी यही सेलिब्रेशन यहां पर देखने को मिल रहा है, जैसे अभी हम लोगों ने लाल साहब का देखा। तो यहां पर ये काफी एक इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी थे, इंडियन फिल्म मेकर थे, screen writer, music composer, graphic artist, lyricist, author, पता नहीं क्या क्या चीजें इन्होंने नहीं की, आप लोग ये समझिए। हर एक एक एरिया में आप लोग इनको देख सकते हैं। कई सारी इनकी फेमस फिल्म है, जैसे कि पत्थर पांचाल, ठीक है, पांचाली, ये 1955 में आई थी। अपूर अपूर ये है यहाँ पर संसार, ठीक है, अपूर संसार, ये 1959 में आई थी। अपू त्रिलोकी, ठीक है, तो ये एक मूवी है यहाँ पर। तो इनके बारे में अलग अलग मूवी है जो इनके द्वारा शानदार तरीके से यहाँ पर ये मूवी अलग अलग तरीके की स्टोरीज, नोवेल वगैरह भी इनके द्वारा यंग जो चिल्ड्रन है और टीनेजर उनके लिए भी काफी काम किया गया। इसी के साथ में यहाँ पर मेजर अवार्ड भी इनको कई सारे मिले हैं, लगभग 32 इंडियन नेशनल फिल्म अवार्ड इनको मिले हैं। अकेडमी ऑनरी अवार्ड इनको मिला 1992 में।
इसी के साथ में भारत रत्न से भी इनको नवाजा गया 1992 में, ठीक है। तो इन पर्सनैलिटी से रिलेटेड ये यहाँ पर कौन सी मिनिस्ट्री काम कर रही है, तो मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर जो यहाँ पर बेसिकली यहाँ पर काम कर रही है, और ए रे ऑफ जीनियस यहाँ पर लॉन्च की गई है एक शॉर्ट फॉर्म इनसे रिलेटेड, ठीक है। तो ये इसके बारे में इंफॉर्मेशन ये आप लोगों को पता होना चाहिए। कुछ और इंपॉर्टेंट छोटी छोटी न्यूज है जो आप लोग यहाँ पर आइडिया रख सकते हैं। जैसे सबसे पहले जो न्यूज निकल कर आ रही है ये आ रही है दिल्ली से। तो दिल्ली गवर्नमेंट के द्वारा यहाँ पर स्पेशल कोरोना फी लगा दी गई है यहाँ पर अगर कोई शराब खरीद रहा है, यानी कि अगर सौ रुपए की कोई शराब आती है यहाँ पर तो उस पर सत्तर परसेंट एक्स्ट्रा, यानी कि एक सौ सत्तर रुपए की वहां पर वो शराब मिलेगी। सत्तर रुपए जो यहाँ पर काटे जाएंगे, तो यहाँ पर ये किसके काटे जा रहे हैं, सेवेंटी परसेंट। ये सेवेंटी परसेंट जो फी लगाई जा रही है ये लगाई जा रही है स्पेशल कोरोना फी, ठीक है। यानी कि गवर्नमेंट के पास में पैसा नहीं है, पैसा इकट्ठा करने की कोशिश की जा रही है। और जब से यहाँ पर ये ओपन किए गए <laughs> बेसिकली लिकर शॉप, काफी कई सारे एरिया से गलत भी न्यूज आ रही है कि यहाँ पर इसको जो बहुत लंबे समय से रोके हुए थे, दारू नहीं मिली, शराब नहीं मिली, उसके चक्कर में भी कई सारी गलत गलत न्यूज में निकल कर आ रही है कई सारे एरिया से। एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्ट्री के द्वारा यहाँ पर स्ट्रॉन्ग प्रोटेस्ट यहाँ पर दिखाया गया है पाकिस्तान के लिए, क्योंकि पाकिस्तान के सुप्रीम कोर्ट के द्वारा यहाँ पर अभी अलाउ किया गया है इमरान खान गवर्नमेंट को कि वो इलेक्शन होल्ड करा सके जो पाक ऑक्यूपाइड एरिया है। हम इसको पाक ऑक्यूपाइड एरिया बोलते हैं जो कि गिलगित बल्तिस्तान वाले रीजन में, और यहाँ पर ये इसको बोलते हैं आजाद कश्मीर, ठीक है। ये ऐसा क्यों कर रहे हैं पाकिस्तान, यहाँ पर मिनिस्ट्री ऑफ फॉरेन अफेयर उनके द्वारा यहाँ पर ये एक तरीके से रिस्पॉन्स है, यहाँ पर आर्टिकल 370 जो हम लोगों ने यहाँ पर चेंज किया है बोल रहे हैं उसका रिस्पॉन्स है, क्योंकि इनके हिसाब से अगर चलें तो इलीगल तरीके से यहाँ पर वायलेशन किया गया है जो यूएनएससी यानी कि यूएन सिक्योरिटी काउंसिल के रिजोल्यूशन का हमने आर्टिकल 370 के साथ में छेड़खानी करके, इसलिए यहाँ पर ये इसको अपना पार्ट मानकर और अब यहाँ पर इलेक्शन कंडक्ट कराएंगे। तो यह है पाकिस्तान से रिलेटेड न्यूज जो कि आप लोग आइडिया रखें। ज्यादा मतलब इंपॉर्टेंट न्यूज नहीं है क्योंकि ऐसी ऐसी हरकतें बार बार चलती रहती हैं, पर आप लोगों को पता रहना चाहिए कि एक्चुअल में चल क्या रहा है, ठीक है। तो ये आप लोगों को आइडिया जरूर होना चाहिए। राजस्थान गवर्नमेंट के द्वारा यहाँ पर जो सैलरी है वो डिफर कर दी गई है क्योंकि राजस्थान के पास में पैसा नहीं है, तो लगभग यहाँ पर जो पैसा है उससे सेवेंटी परसेंट कमी यहाँ पर अभी चल रही है पैसे की, तो इसके चलते ये सारी प्रॉब्लम यहाँ पर सामने निकल कर आ रही है। तो ये था टोटल आज का डिस्कशन। आइए देख लेते हैं क्या क्या हम लोगों ने डिस्कस किया। ये यहाँ पर एक आईएएस ऑफिसर के बारे में जाना स्टार्टिंग में, फिर आप लोगों के सामने क्विज था, डिटेल में हम लोगों ने समझा। नेक्स्ट मेकोंग गंगा के बारे में कहां से निकल कर आ रही है और फिर मेकोंग गंगा कॉर्पोरेशन के बारे में जाना और इसी के साथ में ब्रह्मपुत्रा रिवर के बारे में थोड़ा कुछ जानने को मिला। नेक्स्ट हम लोगों ने यहाँ पर इंडिया और यूके मिलकर क्या काम कर रहे हैं, खासकर मानसून या फिर वेदर फोरकास्टिंग के बारे में, वो सारी चीजें समझी। नेक्स्ट यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट फुटबॉलर के बारे में जाना जिनके बारे में आप लोगों को आइडिया होना चाहिए। डीआरडीओ कैसे कैसे काम कर रही है अलग अलग फील्ड में, उनके बारे में जानने को मिला। नेक्स्ट यहाँ पर एक और यहाँ पर डीआरडीओ के प्रोजेक्ट के बारे में हम लोगों ने जाना। नेक्स्ट यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी बीबी लाल जी के बारे में जानने को मिला। नेक्स्ट हम लोगों ने यहाँ पर एक और इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी जामिनी राय के बारे में, रो के बारे में जाना, रोय के बारे में, तो ये भी आप लोग याद रखते हैं। और यहाँ पर म्यूजियम और कल्चर से रिलेटेड जो चीजें थी यहाँ पर सत्यजीत रे जी के बारे में, वो हम लोगों को जानने को मिली। कुछ इंपॉर्टेंट छोटी छोटी न्यूज भी हम लोगों ने देखी जिनसे डायरेक्ट आप लोग थोड़ा सा आइडिया रख सकते हैं। आइए अब आज का क्विज देखते हैं।
सबसे पहले बात की जा रही है दिल्ली गवर्नमेंट के द्वारा यहाँ पर क्या नाम दिया गया है जो 70 परसेंट इंक्रीज किया गया है, जो मैक्सिमम रिटेल प्राइस होता है अल्कोहल का उसके ऊपर में। मेकोंग गंगा कॉर्पोरेशन जो है वो कब यहाँ पर बेसिकली पिक्चर में आया था और इसी के साथ में कौन कौन सी कंट्री है, इंडिया, थाईलैंड और वियतनाम के अलावा और कौन सी कंट्री है। नेक्स्ट यहाँ पर बात की जा रही है अल्ट्रा वायलेट डिसइंफेक्शन, ये यहाँ पर यू ब्लास्टर के नाम से जाना जाता है, किसके द्वारा डेवलप किया गया है। इसी के साथ में इंडियन साइंस की जो टीम है यहाँ पर वो मिलकर काम कर रही है यूके के इंस्टीट्यूशन के साथ में, उसका नाम आप लोगों को बताना है मानसून की वेदर फोरकास्ट के बारे में। नेक्स्ट यहाँ पर आप लोगों को बताना है इसका पूरा टाइटल क्या रखा गया है मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर के द्वारा, प्रोफेसर बीबी लाल पूरा नाम क्या रखा गया है, जो कि यहाँ पर ई बुक जारी की गई है। 1976 के बारे में बात की जा रही है जैमिनी रॉय के बारे में, तो कौन सी मिनिस्ट्री के द्वारा इनको नाइन मास्टर की कैटेगरी में रखा गया है ये आप लोगों को बताना है। कौन सी मिनिस्ट्री यहाँ पर मिलकर बेसिकली यहाँ पर काम कर रही है सत्यजीत रे से रिलेटेड, और इनकी फिल्म का नाम क्या रखा गया है ये आप लोगों को बताना है। तो इससे पता चलेगा कि लेक्चर कितने अच्छे से सुना, अगर आप लोग इनका अच्छे से आंसर दे पाते हैं तो। पीडीएफ सारी यहाँ से जाकर डाउनलोड कर लीजिएगा, सारे लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप लोगों को मिल जाएंगे, और मेरे साथ आप लोग यहाँ पर भी कनेक्ट रह सकते हैं, ठीक है। और Twitter पर भी आप अवेलेबल हूँ, अब वहां पर भी अगर आप लोग हैं तो कनेक्ट रह सकते हैं, अगर आप लोगों का Twitter पर भी अकाउंट है तो। तो मिलता हूँ नेक्स्ट लेक्चर में। बड़ों को नमस्ते, छोटों को प्यार, छोटी सी लाइफ एंजॉय करो यार। लेक्चर अगर पसंद नहीं आया तो डिसलाइक जरूर कीजिएगा, डिसलाइक करके कमेंट बॉक्स में बताना कि डिसलाइक क्यों किया, ताकि उसको इंप्रूव किया जा सके। लाइक भी कीजिएगा अगर पसंद आता है तो। मिलता हूं नेक्स्ट लेक्चर में। बड़ों को नमस्ते, छोटों को प्यार, छोटी सी लाइफ एंजॉय करो यार। तब तक के लिए जय हिंद।